इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप किसी भी इमेज का बैकग्राउंड आप कैसे चेंज कर सकते हैं और उसे png में किस तरह से सेव कर सकते हैं और उसे किसी भी बैकग्राउंड आप जैसा चाहें मर्जी वैसा बैकग्राउंड कैसे लगा सकते हैं, ये सब वीडियो में बताया जाएगा। तो चलिए अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले जिस भी इमेज का आप बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं उसको photoshop में ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपको पेन टूल सिलेक्ट करना है यहाँ से। उसके बाद यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है पाथ और बाकी ये सब सेटिंग आपको जैसे है उसी तरह से रहने देना है। उसके बाद फ़ोटो को जूम कीजिए और आपको क्या करना है, इस तरह से सिलेक्शन बनाना है, ठीक है। ऐसे आप बहुत ही बारीकी से आपको क्या करना है, पेन टूल की सहायता से सिलेक्शन बना लीजिए। और ये आपको ध्यान में रखते हुए ये सब आपको बनाना है और एजेस ये सब है वो सब बहुत ही बारीकी से आपको फ़ोटो को सिलेक्शन कर सकते हैं। और इसे काफ़ी आसान है दोस्तों। ये पेन टूल के बारे में अगर वीडियो कंप्लीट नहीं देखे हैं तो मैं ऊपर आई के बटन पे लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ से जब आपने स्टार्ट किया है तो यहाँ आएंगे तो देखिए माउस में एक सर्कल पॉइंट बनेगा, यहाँ ले जाएंगे तो ये ज्वाइंट हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है, कंट्रोल के साथ इंटर करना है तो ये सिलेक्शन बना लेगा। उसके बाद एम प्रेस करना है यानी रेक्टेंगल मार्क टूल। उसके बाद राइट क्लिक करना है और फीदर, और यहाँ से हम थ्री का फीदर दे देते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको मास्क अप्लाई कर लेंगे। तो ये देखिए आपका पिक्चर कुछ ऐसा दिखेगा। मैंने मास्क अप्लाई इसलिए किया क्योंकि अगर हम डिलीट भी कर सकते हैं तो डिलीट करेंगे तो क्या होगा कि हमारा ओरिजिनल पिक्चर ख़राब हो जाएगा, तो इसीलिए मैंने यहाँ से मास्क अप्लाई किया। तो मेरा ओरिजिनल पिक्चर जैसे कि तैसे रहेगा, उसके बाद ये हो जाएगा। उसके बाद इधर का एरिया है तो आप चाहें तो देखिए इसमें कई सारे टूल हैं, जैसे यहाँ से देखिए आपको मैजिक वन टूल या फिर क्विक सिलेक्शन टूल को भी यूज में ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या करना है, जब ये इसका जो फेस है शर्ट है इस पे आ रहा है सिलेक्शन, तो इसको हटाने के लिए कीबोर्ड में आपको अल्ट की को होल्ड करेंगे तो ये माइनस होगा, और अगर प्लस करना है तो आप डायरेक्ट प्लस कर सकते हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से, तो ये सिलेक्शन हो गया और यहाँ से ये कंप्लीट सिलेक्शन है। उसके बाद हम राइट क्लिक करेंगे और इसमें भी दो का फीदर देंगे और यहाँ से आपको बी प्रेस करना है यानी ब्रश टूल। और उसके बाद यहाँ देखिए वाइट है तो यहाँ से फोरग्राउंड में वाइट ब्लैक कलर रखना है और उसके बाद यहाँ से आपको इस तरह से ड्रैग करना है। तो ये आपका कुछ इस तरह से ये सिलेक्शन बन जाएगा और आपका background remove हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं। और ये सिलेक्शन हटाने के लिए कंट्रोल डी करेंगे। अब हमारा पिक्चर कुछ इस तरह से बना और इसको हम डुप्लीकेट कर लेंगे, डुप्लीकेट कर लेंगे। अब देखिए अब ये png में आप कैसे सेव कर सकते हैं, तो फाइल में जाएंगे और यहाँ से सेव और उसके बाद यहाँ से फॉर्मेट में आपको सिलेक्ट करना है png और जहाँ भी सेव करना चाहें आप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ png फॉर्मेट सेलेक्ट किया, उसके बाद सेव कर देंगे, फिर हम सेव कर देंगे तो ये सेव हो गया। और इसे आप चाहें तो पीएसडी में भी सेव कर सकते हैं। अब देखिए इसको मैं यहाँ से क्लोज कर देता हूँ और इसमें एक बैकग्राउंड ओपन करते हैं। तो मैंने ये बैकग्राउंड ओपन कर लिया और ये काफ़ी ऐसा बैकग्राउंड है, तो इसको कुछ हम ब्लरनेस करेंगे। फिल्टर में जाएंगे ब्लर और यहाँ से गाउजियन ब्लर, ठीक है। उसके बाद यहाँ से पिक्चर को हम ब्लर कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से ये देखिए, उसके बाद जो इमेज मैंने png में सेव कर रखा है उसको photoshop में यहाँ से ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये देखिए आपका कुछ इस तरह से आपका इमेज दिखेगा। और इसे मान लीजिए डुप्लीकेट करना है, यहाँ से आपको क्या करेंगे, यहाँ सेट कर लेते हैं और इसको अल्ट की की सहायता से इसको इधर करेंगे, या फिर देखिए और भी कई सारे टूल्स हैं। क्लोन स्टैम्प टूल से सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद इसमें भी सेम प्रोसेस है, वही करेगा, लेकिन इसमें कुछ अलग करेगा। यहाँ से देखिए हम क्या करेंगे, कीबोर्ड में अल्ट की को होल्ड करेंगे और सोर्स डिफाइन करेंगे। उसके बाद यहाँ हम क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इफेक्ट ऐसा दिखेगा, ठीक है। ये देखिए, और यहाँ से इसमें भी कुछ अलग आ गया, तो ऐसा हमें नहीं करना है, क्योंकि देखिए इसका छाया जो है वहाँ पड़ रहा है, इसीलिए यहाँ से इसको इफेक्ट में आ रहा है वो। तो हम यहाँ डिफाइन करेंगे, उसके बाद एक बार क्लिक कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ से इसको देखिए न्यू लेयर हम जो काम किए हैं न्यू लेयर पे हम ये काम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से क्लोन स्टैम्प टूल सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद सोर्स को डिफाइन करेंगे और जो न्यू लेयर बनाया है उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से एक बार क्लिक कर लेंगे और इसका लुमिनिसिटी हम कर लेंगे और नीचे का जो है वो बी प्रेस करेंगे या फिर ई प्रेस कीजिए, यानी डिलीट की को प्रेस कर लीजिए और यहाँ से इरेजर और उसके बाद हार्डनेस ज़ीरो और थोड़ा साइज हम बढ़ा लेंगे यहाँ से और उसके बाद इस तरह से। तो ये देखिए आपका इफेक्ट कुछ इस तरह से बनेगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा।